नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर स्वे आपका हमारे योटूब चैनल मंजिल अनलाइन गुरूप पर फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे बहुत ही महतपूर कुछ भूगोल में प्रथम से सम्बंदित तो भूगोल में प्रथम से सम्बंदित इस प्रकार के बहुत सारे प्रेवलप बनते हैं तो जल्दी हमारे चैनल पर लाइव क्लास भी सुरू कि जाएगी और यूटूब चैनल पर ही सुरू कि जाएंगी हमारे जो संफथाने इस की यूटूब चैनल में से ज्योद्ज़ जैदा लोगों को जोड़ें और साथ ही हमारे WhatsApp ग्रूप में जोडने के लिए आप नीचे देगे इस नमबर पर WhatsApp करें और आप हमारे संस्थान के WhatsApp ग्रूप में एड हो जाएंगे ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं देखते हैं आज का क्या है भुगोल में प्रथम तो सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे कि ज्योगर्फी सब्द जो है तो आज जो पहला है वो है ज्योगर्फी सब्द के प्रथम प्रस्तावक यानि कि सबसे पहले ज्योगर्फी सब्द किस ने दिया तो ज्योगर्फी सब्द के प्रथम प्रस्तावक कौन है इरेटो इस जियोगर्फी सब्द के प्रतम प्रस्तावक कौन है इरेटो इस्थनीज है दूसरा जो है भूगोल के पिता फादराप जियोगर्फी तो भूगोल के पिता भूगोल का पिता किसी कहा जाता है हिकेटियस जो है इनको भूगोल का पिता कहा जाता है किसको हिकेटियस को भूग अधुनिक भोगोल की पिता कहे जाते हैं ठीक है तो प्रफ ने इन सब से पूछा जा चुका है और पूछा भी जा सकता है आने वाले समय में एक्जाम्स में तो पूरा वीडियो ध्यांग से देखना लास्ट देखना बहुत सौट वीडियो है ठीक है चलिए अगला देखते ह अधुनिक खगोलकी के पिता किसे कहा जाता है निकोलस कौपर निकस को कहा जाता है किसको कहा जाता है निकोलस कौपर निकस को आधुनिक खगोलकी के पिता कहा जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं मानव भूगोल का पिता किसे कहा जाता है तो मानव भूगोल जो होती जिसक के अंतरगता मानव से सम्मंधित अध्यन करते हैं मानव की प्रजातियों का मानव से सम्मंधित हर एक चीज़ पर अध्यन करते हैं तो मानव भूगोल का पिता किसे कहा जाता है विडाल डी लाब्लास को मानव भूगोल का पिता कहा जाता है बिश्वी जो है फिश नोंबर प्रत्थम प्रत्वी मापन करता कौन च expect this का किस ने किया। companies modo tempo इस्थ नीज को क्या कहा हम प्रत्थम प्रत्थम ह Under मापन करता इरेटिव स्थनीज को कहा जाता है सेवेंथ नमबर जो है 200 गलोब के निर्मातर जो 200 का मांचित्रम लोग पढ़ते हैं परतवी कहां बीच में भूमद रेखा उपर करक रेखा नीचे मकर रेखा ठीक है नौर्थ पोल, साउथ पोल इसका जो फिर देशांतर होते बहुत सारे तो इस प्रकार से ये जो मैप बना इसको सबसे पहले किसने बनाया तो सबसे पहले किसने बनाया बिस्व की गलोब के में माता कौन है मार्टिन बेहम कौन है मार्टिन बेहम पुस्तक पुस्तक का नाम है इनकी पुस्तक का नाम है जियोग्राफिका ह ஜीओ ग्राफिका पुर्ष तक का हि नाम थीक है तो मानचित्र कला के पिता किसे कर जाता है नानत्त है जो मानचित्र मानचित्र पिता के लुडवेश णकि यापको पता है ये भारत एक पुपनवेश भेसे हुआ करता था क्या वबरट inner voice गड़क करताथ तो उस समय एंग्रेज जो जम्स रैनल पे इनों भंप इनवह समय उद्रे मानचित्र को बनाया था और इसम लिए इनको भारती मानचित्र का पिता कहा जाताềं तो ठीक इस लिए इनको भारती या ने रहा करते थी ठीक है चलिए नेक्स है भूकंप उत्पत्ति के खोज करता है ठीक है तो यह कुछ 10 पॉइंट से प्रफल पूछा जाता है और आने वाले समय में भी पूछा जाएगा तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा इसको अधिक से अधिक लाइक करें साथी शेयर करें ठीक है और साथी चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजे चैनल को तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार